हे एवरीवन, तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप सेल्फ प्रेपरेशन करना चाहते हो अभी से फॉर CUCET तो आप कैसे स्टार्ट कर सकते हो, क्या-क्या बुक्स होंगी जो आपको रेफर करनी है एंड कहां से क्या पढ़ना है, क्या ये जो एंट्रेंस एग्जाम है क्या खुद से निकाला जा सकता है या कोई कोचिंग रिक्वायर्ड है, सब चीजों के बारे में हम बात कर रहे होंगे। तो पहले यार ये तो कंफर्म हो चुका है कि 100% आपका एग्जाम होगा, ठीक है। अब बात करते हैं कि क्या पैटर्न होगा। ये टेंटेटिव पैटर्न है, आपका जो एग्जाम होगा वो दो सेक्शन में डिवाइड होगा। पहला aptitude test, second domain specific. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि एप्टीट्यूड टेस्ट में क्या सेक्शंस होंगे और किस तरीके से आप इसकी तैयारी कर सकते हो। न्यूज़ आर्टिकल से यार ये सब पता चल रहा है, टेंटेटिव है, इतना पता है कि एग्जाम होगा, आपका एंट्रेंस होगा। तो शुरुआत करते हैं यार, जो आपके एप्टीट्यूड टेस्ट होगा, जो एप्टीट्यूड वाले एग्जाम होगा उसमें चार सेक्शन होंगे। पहला जनरल अवेयरनेस, सेकंड इंग्लिश जिसको हम वर्बल कहते हैं, थर्ड आपका रीजनिंग जिसको हम लॉजिकल रीजनिंग कहते हैं, एंड फोर्थ मैथ्स जिसको हम क्या कहते हैं, क्वांट कहते हैं। क्या कहते हैं? क्वांट कहते हैं, ठीक है। देखो अगर ऐसा होता है, अगर यही सब होता है तो क्या क्या सिलेबस होगा पहले वो डिस्कस कर लेते हैं। टेंटेटिव है, टीयू जेट के अकॉर्डिंग मैं ये बता रहा हूं, ठीक है। जीके में आपके दो सेक्शन होते हैं, सेक्शन ही दो चीजें आती है, एक आती है आपका स्टैटिक, एक आता है करंट अफेयर्स। क्या आता है? करंट अफेयर्स। स्टैटिक्स में आपका history, pol science, economics, geography, ये सारी चीजें आती हैं। करंट अफेयर्स की प्रेजेंट में क्या चल रहा है ये सब आता है, ठीक है। इंग्लिश में आपका क्या क्या आता है? रीजनिंग में आपका आता है पैसेज, ठीक है, इंग्लिश में आता है पैसेज, या हम कह सकते हैं कि क्लोज टेस्ट आता है। दूसरा एंटोनियम्स आते हैं, तीसरा सिनोनियम्स आते हैं, चौथा ग्रामर पे क्वेश्चंस आते हैं। किस पे आते हैं? ग्रामर पे क्वेश्चंस आते हैं। रीजनिंग में क्या आता है? रीजनिंग में आपके पजल्स वगैरह हो गए, ठीक है, क्लॉक हो गया, कैलेंडर हो गया, कोडिंग डिकोडिंग हो गया, इसके अलावा आप मिरर इमेज हो गया, वाटर इमेज हो गया, इस तरीके डाइस हो गया, क्यूब हो गया, इस तरीके के आपके क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। टेंटेटिव है, अगेन बता रहा हूं। क्वांट में क्या होगा? क्वांट में आपका आता है प्रॉफिट एंड लॉस हो गया, परसेंटेज हो गई, आपका सिंप्लीफिकेशन हो गया, रेशियो एंड प्रोपोर्शन हो गया, ट्रेन हो गई, टाइम स्पीड डिस्टेंस हो गया, बोट स्ट्रीम हो गई, ऐसे टॉपिक्स पे क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। पर अभी के लिए जो क्वांट है, जो क्वांट वाला सेक्शन है और जनरल अवेयरनेस वाला सेक्शन है वो अभी डिबेटेबल है। अभी इनके पीछे मत भागो, अभी कुछ पता नहीं है, आएगा नहीं आएगा, क्या लेवल होगा कुछ नहीं पता। तो अभी जो आपको फोकस करना है, मैं तो कहूंगा अभी भी आप रीजनिंग भी फोकस ना करके सिर्फ इंग्लिश पे फोकस करो, क्योंकि रीजनिंग एक ठीक ठाक सेक्शन है, ठीक ठाक सब्जेक्ट है जो आप मात्र डेढ़ हफ्ते में कंप्लीट कर सकते हो। अब ठीक है, इंग्लिश पे फोकस करते हैं। देखो फिलहाल के लिए, फिलहाल के लिए आपको करना है इंग्लिश पे फोकस। इंग्लिश के लिए ये जो वोकेबुलरी होती है, वोकेबुलरी आपको पता है अगेन इंपॉर्टेंट पार्ट होता है एग्जाम का, इंग्लिश के एग्जाम का, ठीक है। वोकेबुलरी कहां से इंप्रूव कर सकते हैं। तो आपको इस टाइम पर सिर्फ वोकेबुलरी पे फोकस करना है। एंड उसके लिए एक बुक आती है जो बेस्ट बुक है, वो है word power made easy by Norman Lewis. मतलब कि बुक यार काफ़ी मज़ेदार है, इंटरेस्टिंग बुक है एंड हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इसको रेफर किया जाता है, चाहे वो गवर्नमेंट का एग्जाम हो, चाहे वो कैट का एग्जाम हो, चाहे किसी कोई भी एंट्रेंस एग्जाम हो, उसके लिए इसको रेफर किया जा सकता है। तो आप इसको खरीद सकते हो क्योंकि बहुत ही अलग अंदाज से रूट पे, रूट पे किस तरीके से वर्ड्स फॉर्म होते हैं उस हर चीज़ के बारे में आप पढ़ोगे। तो वोकेबुलरी के लिए बेस्ट किताब है। सेकंड, आपको अभी फोकस करना है सिर्फ रीडिंग पे, ठीक है, फोकस करना है आपको रीडिंग पे, रीडिंग पे आपको फोकस करना है क्योंकि अगर आपकी रीडिंग अच्छी होगी, अगर आप चीज़ों को समझ पा रहे हो तो कहीं ना कहीं आपको क्लोज टेस्ट या पैसेज में वो हेल्प कर रहा होगा। तो फोकस आपको अभी फिलहाल के लिए वोकेबुलरी पे करना है, सेकंड रीडिंग पे करना है, ठीक है। अंडरस्टैंडिंग आपकी इंप्रूव हो जाएगी अगर आप रीडिंग करोगे तो। अब इस ब-, इस बात पे बढ़ते हैं, क्या सेल्फ प्रेपरेशन से इस एग्जाम को निकाला जा सकता है या नहीं निकाला जा सकता है? क्या मैं अपना ड्रीम कॉलेज पा सकता हूं? तो इसका आंसर है यस, सेल्फ प्रेपरेशन से ये एग्जाम निकाला जा सकता है, कोई इसमें दोहराई नहीं है। एंड इसी चैनल पे हम एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड बेल आइकन को प्रेस कर लो। तो इसी के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं एक नई वीडियो में। Till then, see ya and take care.